सुपर सॉफ्ट dhokla बनाने की आज हम आपको ये मज़ेदार रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं। तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। Dhokla बनाने के लिए मैंने यहाँ पे नॉर्मल चावल यूज़ किया है, जो कि घर में रेगुलर यूज़ होता है, वही चावल मैंने लिया है। और यहाँ पे मैं ले रही हूँ एक गिलास चावल के साथ एक गिलास चने का दाल। तो आप देख सकते हैं चना का दाल जो हम यूज़ करते हैं वही चने का दाल है। और इसे हम क्या करेंगे, पानी डालकर अच्छे से इसे रगड़ रगड़ कर धो लेंगे ताकि उसके ऊपर जो डस्ट होती है ना वो निकल जाए। एक से दो पानी धोने के बाद ही आप इसे पानी डालकर भिगो कर रखें। और यहाँ पे हम ओवरनाइट के लिए रख रहे हैं। तो चलिए ये देखिए हमारा यहाँ पर जो चावल और दाल है बहुत अच्छे से फूल चुका है, उसकी साइज़ भी बड़ी हो चुकी है क्योंकि मैंने करीबन इसे बारह घंटे भिगो कर रखा है। तो चलिए अब इसे हम पीस लेते हैं मिक्सर के जार में। और इसका जो बैटर होता है वो थोड़ा सा लिक्विड होता है, तो इस वजह से मैंने यहाँ पर पानी भी डाला है ज़रा सा। और हमारा यहाँ पे बैटर पिस चुका है, ये देखिए। तो चलिए ये इसे चेक करके दिखाती हूँ। इसकी जो दाने होती है ना थोड़ी दरदरी टाइप की होती है, दानेदार होती है, जैसे होती है ना रवा, सेम वैसी इसकी बैटर होती है। तो एक बर्तन में हम निकाल लेंगे। आप बर्तन वही वाले यूज़ करें जिस पे आप इसे अच्छे से ढक कर रख सको, तभी इस पे जो बैटर पे ना अच्छी खमीर आएगी। तो मैंने यहाँ पे अच्छे से टाइट ढक्कन बंद कर दिया और उसे आठ घंटे छोड़ने के बाद अभी मैं आ गई हूँ इसे चेक करने के लिए। तो चलिए देख लेते हैं हमारा जो बैटर है वो कैसा बना हुआ है। मैं आपको चेक करके यहाँ पे दिखाऊंगी। वाह, बहुत अच्छे से थोड़ा सा इसका जो फ्लफीनेस है ना ऊपर आ गया है थोड़ा सा। और आप पास से देख सकते हैं बहुत अच्छी इस पर खमीर आई है। ये देखिए कितनी अच्छी इस पर जालियाँ बनी है, बहुत अच्छी खमीर आई है। भले आपको कैमरे में उतने अच्छे से नहीं दिख रहा होगा, पर ऐसे रियल देखो ना तो बहुत ही अच्छी इसके ऊपर खमीर आ गई है। तो चलिए अभी हम यहाँ क्या करते हैं, हम दही को मथानी की सहायता से अच्छे से मथ लेते हैं, क्योंकि हम इसमें दही भी यूज़ करेंगे ताकि जो हमारा dhokla है ना वो बहुत अच्छा सॉफ्ट बने।
मुझे तो ये न,
और हमारे dhokla में स्वाद लाने के लिए और हमारे ढोकले को फ्लेवरफुल बनाने के लिए हम यहाँ पर ले रहे हैं हरी मिर्च, जो कि मैंने दो हरी मिर्च लिया और उसे ऐसे बड़े-बड़े आकारों में काट लिया। उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे अदरक। चाहो तो आप, अगर आपको लहसुन ऐड करना हो तो वो भी कर सकते हो, पर यहाँ पर मैं सिर्फ अदरक ही ऐड कर रही हूँ। अदरक और हरी मिर्च से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है ढोकले पे। तो इस तरीके से मैं उसे कद्दूकस कर ले रही हूँ हमाम दस्ते पे।
अब क्या करेंगे हम, हमारा ये जो अच्छे से कद्दूकस हो चुका है इसे हम डाल देंगे अपने ढोकले के बैटर में। तो ये देखिए हमारा ढोकले का बैटर। अब इसमें हम डाल देते हैं हमने जितने भी अदरक और हरी मिर्च को कद्दूकस जो किया था। उसके बाद इसमें हम डालेंगे दही, जो कि हमने अभी दही फेंटा वही दही है जिसे हम डाल देंगे। करीबन दो बड़े चम्मच में मैं यहाँ पर डाल रही हूँ दही। दही से हमारा जो ढोकला है ना बहुत अच्छा स्वाद आता है, साथ ही साथ हमारे जो ढोकले हैं ना वो बहुत सॉफ्ट भी बनेंगे। और इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद हम इस पर ऐड करेंगे नमक। स्वाद के अनुसार हम यहाँ पर नमक डाल देते हैं, क्योंकि हमने अभी तक नमक यूज़ अभी नहीं किया था। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे कुछ फूड कलर, ज़रा सा फूड कलर ऐड कर रहे हैं फ्रेंड्स यहाँ पे। और अगर आप चाहो तो इस पर हल्दी भी डाल सकते हो, बट फूड कलर से बहुत ही थोड़ा इसका कलर ब्राइट आता है। साथ ही मैंने यहाँ पर डाल दिया दो चम्मच चीनी, क्योंकि हमने यहाँ पे दही भी यूज़ किया, नमक भी यूज़ किया है, साथ ही हम इसमें चीनी भी डाल रहे हैं। इससे हमारी ढोकले जो है ना बहुत ही अच्छा एक फ्लेवर लेकर आता है। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद देखिए मैंने एक जो केक वाला पॉट होता है ना वो मैंने ले लिया। चाहे तो आप इस पर थाली भी ले सकते हैं या फिर अपने घर में जो भी बर्तन हो वो आप ले सकते हो। उसके बाद मैंने यहाँ पर अच्छे से ऑयल इसमें ग्रीस कर लिया। ग्रीस करेंगे दोनों पॉट पे। उसके बाद मैंने यहाँ पर लिया है ये बटर पेपर, वो हम लगा देंगे ताकि जो हमारा ढोकला है ना वो आसानी से निकल जाए। तो यहाँ पर मैंने दोनों पॉट पे इस तरीके से जो बटर पेपर होता है वो मैंने लगा दिया। उसके बाद हम एक अलग बर्तन में डाल रहे हैं हमारे बैटर को, क्योंकि जो हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं इनो, वो इनो सभी पे नहीं डालेंगे, क्योंकि जो इनो का फर्मेंटेशन होता है बहुत जल्दी वो ख़त्म हो जाता है, है ना। तो इनो जो है हम उतने ही बैटर में डालेंगे जितना हमें यूज़ करना है अभी तुरंत, पूरे पे नहीं डालिएगा कभी भी आप। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा। उसे अच्छे से मिक्स कर लेना है बैटर को इनो के साथ साथ। और ये देखिए हमारा जो यहाँ पे बैटर है कितना अच्छा फ्लफी बन गया है। तो चलिए इसे हम अब अपने पॉट पे डाल देते हैं। ये देखिए, क्योंकि मैंने आधा आधा डाला है, क्योंकि अभी ये अभी फूलेगा तो ऊपर तक वो आएगा। तो यहाँ पर देखिए दोनों बर्तन में मैंने पूरा डाल दिया और उसे इस तरीके से टैप कर लेते ताकि जो भी इस पर बबल्स वगैरह हो इनो की वजह से वो निकल जाए। और हमारा यहाँ पे पानी भी गर्म हो चुका है। उस पानी पे हमने एक स्टैंड रख के हमारे जो बैटर की बर्तन थी वो हम रख देते हैं गंजे के अंदर और इसे अच्छे से ढक देते हैं। चाहे तो आप इस पर कढ़ाई भी यूज़ कर सकते हो, चाहे आपके घर में जो भी बर्तन हो यूज़ कर सकते हो।
तो चलिए हम अपनी चटनी की तैयारी कर लेते हैं। आज मैं दो प्रकार की चटनी आपको बताने जा रही हूँ, है ना। तो दो अलग-अलग टाइप की फ्लेवर रहती है जो कि ढोकले के साथ बहुत अच्छी लगती है। साथ ही मैंने यहाँ पे ले लिया है आ, हरी मिर्च और धनिया का पत्ती, जो कि हम चटनी बन के लिए तैयारी कर रहे हैं यहाँ पे। और इसे हम अच्छे से कूट लेंगे, जो कि हम दही पे इसे ऐड करेंगे और इसकी एक खट्टी चटनी बनाएंगे। थोड़ी तीखी लगती है पर ढोकले के साथ बहुत अच्छी लगती है ये वाली चटनी। आप भी जब भी बनाएं dhokla तो ये वाली एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। साथ ही मैंने इस पर काला नमक और भुना हुआ जीरे का पाउडर डाला है और सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए हमारी एक चटनी बन करके तैयार हो गई। दूसरी चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है एक नारियल साबुत सा, और उसे इस तरीके से, मेरे पास तमाम दस्ता है तो उसे मैं इस तरीके से आ, उसको ठोक ठोक कर उसका जो ऊपर का पार्ट है ना वो निकाल लूँगी। ऐसे करने से बहुत अच्छे से आपकी जो नारियल है वो निकल जाती है और आपका पानी भी वेस्ट नहीं होता है। तो ये देखिए कितने अच्छे से हमारा निकल चुका है नारियल। उसके ऊपर मैंने छिल भी लिया और इस तरीके से आपको कट लगा के, वाह देखिए पानी है इसके अंदर, है ना। ये देखिए, ये देखिए। तो चलिए इसे हम एक गिलास में निकाल लेते हैं। ओह सॉरी, गिर गया पानी निकालते निकालते। तो ये देखिए हमारे यहाँ पे कोकोनट का पानी भी आ गया। अब इसे पी लेती हूँ क्योंकि मैं भी थक चुकी हूँ सुबह से। और ये देखिए मैंने नारियल कट कर लिया अच्छे से और इसे धो भी लिया था नारियल को। उसके बाद हम इस पे डाल देंगे सूखी हुई मिर्च और इस पे डालेंगे अदरक। नारियल की चटनी में आप जब भी नारियल की चटनी बनाएं ना, थोड़ा अदरक ज़रूर ऐड करें, नारियल की चटनी का स्वाद बहुत बढ़ जाता है। अब इसमें हम डाल देते हैं ज़रा सा नमक डालेंगे, बहुत ज़्यादा नमक नहीं डालेंगे, और इसे हम पीस लेंगे। ये देखिए हमारा नारियल का चटनी जो है पिस चुका है। अब इसे हम एक बर्तन में डाल देते हैं। उसके बाद हम इसके ऊपर लगा देते हैं एक तड़का। तड़के के लिए हम यहाँ पर ले रहे हैं दो छोटे चम्मच तेल। उस पर डाल देंगे हम राई गर्म होने पर। उसके बाद इसमें डाल देते हैं जीरा। उसके बाद डाल देते हैं इस पर करी पत्ता और इसे हम डाल देते हैं अपनी चटनी के ऊपर। वाह, ये देखिए कितना अच्छा हमारा चटनी भी इधर नारियल की चटनी रेडी हो चुकी है। अब हम चेक करते हैं अपने ढोकले को। हमारा dhokla भी बहुत अच्छे से बन चुका है। ये देखिए बहुत अच्छे से पक चुका है। अब हम इसे एक बर्तन में निकालेंगे। तो ये देखिए मेरा दूसरा dhokla भी इधर बहुत अच्छे से बन चुका है।
तो यहाँ पर हम अपने ढोकले को बाहर निकाल लिया और साइड से इस तरीके से आपको कट लगाते हुए इसे आ, निकालेंगे। तो मैंने यहाँ से चाकू से कट लगा लिया और एक बर्तन ले लिया, उसके ऊपर मैंने पलटते हुए अच्छे से इसे पीट पीट कर निकाल लिया। और ये देखिए हमारा dhokla, वाह! आप देख सकते हैं दोस्तों, थोड़ा गर्म भी है बट बहुत ही अच्छा बना हुआ है हमारा यहाँ पे dhokla. बहुत ही अच्छी इस पे ऐसे स्पंजी बनी हुई है। तो इसके ऊपर लगा देते हैं हम तड़का। तो मैंने यहाँ पर तेल गरम किया, उसके ऊपर डाला राई और डाल दिया इसके ऊपर ज़रा सा जीरा और डाल दिया करी पत्ता। अब इसे हम डाल देते हैं अपने ढोकले के ऊपर और इसे मैं चम्मच से फैला लेती हूँ अच्छे से। उसके बाद मैंने यहाँ पे ऐसे कट लगा लिया और ये देखिए दोस्तों, सच में बहुत अच्छा बना है आज का ये dhokla. और मैंने थोड़ी सी ना इसके ऊपर लाल मिर्च की पाउडर भी डाल दी थी, थोड़ा अच्छा लगता है वो देखने में भी। तो ये देखिए कितना अच्छा स्पंजी बना है dhokla और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है दोस्तों ये dhokla. तो चलिए अब सभी को भूख भी लगी है, खाने का टाइम भी हो चुका है, तो मैं सर्व कर लेती हूँ। तो ये हमारी आ गई दही वाली चटनी और ये आ गई हमारी नारियल वाली चटनी। दोनों का फ्लेवर अलग होता है, दोनों का टेस्ट अलग होता है ढोकले के साथ। ये दोनों चटनी ढोकले के लिए बहुत ही अच्छा लगता है और ढोकले के साथ ये चार चाँद लगा देती है हमारी ये चटनी। तो चलिए बैठ चुके हैं सब खाने के लिए। आशा करती हूँ दोस्तों आज का ये रेसिपी आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी करिएगा। मैं आपके लिए आगे और भी अच्छी अच्छी नई नई रेसिपी लेकर आती रहूँगी आपके साथ टिप्स और ट्रिक्स के साथ। और आप मुझे कौन-कौन से शहर से देख रहे हैं मुझे ज़रूर बताइएगा। मुझे बहुत खुशी होती है कि कई लोग बताते हैं हम यहाँ से गुजरात से देख रहे हैं, कई बताते हैं चंडीगढ़ से देख रहे हैं, कई महाराष्ट्र से देख रहे हैं, तो मुझे बहुत खुशी होती है। तो आप ज़रूर बताइएगा कि आप लोग हमें कहाँ से देख रहे हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ अगले वीडियो पे आपसे, और तब तक बाय बाय, अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, धन्यवाद।